How to get black hair permanently naturally. जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ कि आपके जो सफ़ेद बाल हैं उसको आप नेचुरली कैसे काला कर सकते हैं, वो भी नेचुरली और परमानेंटली। और यहाँ पे मैंने ले लिया है Indigo पाउडर। तो अपने बालों के लेंथ के हिसाब से मैंने टू टेबल स्पून लिया है और इसे हल्के से गर्म पानी में डाल के सोक करना है हमें चार घंटे के लिए शीशे के बर्तन में। यहाँ पे मैंने अपने बालों को एक दिन पहले शैम्पू किया था और शैम्पू के बाद मैंने यहाँ पर कोई सीरम वगैरह का इस्तेमाल नहीं किया हुआ है। और इसे अप्लाई करने से पहले अपने हेयर लाइन एरिया पर मैं लगा रही हूँ वैसलीन, ताकि अगर थोड़ा बहुत स्पिल हो भी जाता है तो चेहरे पे इसका दाग ना हो, ठीक है। उसके बाद अपने बालों में अच्छी तरीके से पहले आप कंघी करके इसे डिटैंगल कर लीजिए। और मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ ब्रश की हेल्प से, क्योंकि मेरे बाल बहुत ज़्यादा सफ़ेद नहीं है, लेकिन बीच-बीच में कहीं-कहीं जो है तीन चार बाल, तीन चार बाल करके ना ऐसे सामने से दिख जाते हैं जब पार्टीशन वगैरह करते हैं तो। तो मैं ब्रश की हेल्प से करें ताकि वो जो सफ़ेद बाल हैं वो हंड्रेड परसेंट जो है कवर हो जाए। तो इसे लगा लेना है और अगर ये स्कैल्प पे लग भी जाता है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं, क्योंकि ये बिल्कुल नेचुरल डाई है तो इसमें कोई केमिकल नहीं है। और अगर ये स्कैल्प पे लगता है तो इनफैक्ट ये आपके स्कैल्प के लिए अच्छा ही होगा। अब इसे लगा के छोड़ देना है तीन से चार घंटे के लिए। उसके बाद मैंने प्लेन वाटर से अपने बालों को धोया है ताकि इंडिगो जो लगा हुआ था वो निकल जाए। शैम्पू अभी नहीं करना, जब बाल सूख गए हैं तो अच्छा सा एक ऑयल मसाज करना है। और आप चाहे तो नेक्स्ट डे भी शैम्पू कर सकते हो, वैसे मैंने सेम डे ही कर लिया था। बालों में अच्छा सा शैम्पू और कंडीशनर लगा लिया। बाल बहुत ही ज़्यादा सिल्की सॉफ्ट तो लग ही रहे, साथ ही साथ जो तीन चार जो मेरे वाइट स्ट्रैंड थे वो भी कवर हो चुके हैं। तो ये बहुत ही अच्छा उपाय है अपने बालों को नेचुरली काला करने का, जिससे बाल हमेशा हेल्दी भी रहते हैं और काले भी रहते हैं। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching.